Welcome to my YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे भौतिक विज्ञान, physics का एक topic देखेंगे, विद्युत Electricity. तो विद्युत Electricity हमारा PAT में भी सिलेबस है और कक्षा बारहवीं में, कक्षा ग्यारहवीं में ही है, कक्षा बारहवीं के सिलेबस में है। कक्षा बारहवीं के सिलेबस में दो अध्याय है। एक पहला नंबर है विद्युत Electricity और दूसरा नंबर है, पहला दूसरा अध्याय नहीं है, दो अध्याय है, तीसरा और चौथा करके है कक्षा बारहवीं में, विद्युत के उपकरण। विद्युत के उपकरण, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स या इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस बोलते हैं। तो PAT में हम लोग को सिर्फ विद्युत को ही पढ़ना होता है, जितना बारहवीं में दिया है ना उससे ज़्यादा भी है सिलेबस में PAT के, हम लोग उसको भी पढ़ेंगे। और यहाँ पे विद्युत का उपकरण इसको भी पढ़ेंगे ये, लेकिन केवल कक्षा बारहवीं के दृष्टिकोण से है ये, PAT से यहाँ पे प्रश्न नहीं आते हैं। दो चार उपकरण हैं जैसे कि एक है जो भी, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे विद्युत उपकरण। तो सबसे पहले हम लोग एक दो लेक्चर्स, दो लेक्चर्स हमारा विद्युत का होगा, दो से तीन भी हो सकता है। उसके बाद विद्युत के उपकरण का एक लेक्चर होगा, उसमें विद्युत के उपकरणों के बारे में मैं बता दूंगा। हम लोग सबसे पहले विद्युत देखते हैं, विद्युत में हम लोग को क्या क्या पढ़ना है उसको देखते हैं। इसको नोट डाउन करो, उसके बाद फिर नोट डाउन कराता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग को देखना है, सबसे पहला नंबर हमारा topic है vidyut aavesh. vidyut aavesh topic को लिखते जाओ, उसके बाद हम लोग सबको डिटेल से पढ़ेंगे। Electric charge. दूसरा नंबर है इलेक्ट्रिक vidyut vibhav, इलेक्ट्रिक potential बोलते हैं। तीसरा नंबर है विद्युत क्षेत्र तीव्रता, electric field intensity, intensity. फिर चौथा नंबर है विद्युत संधारण, capacitance. अब इसके बाद है संधारित्र, पांचवा नंबर संधारित्र, कैपेसिटर। ये एक बिजली का प्रॉपर्टी है, एक गुण है, और ये क्या है, एक छोटा सा यंत्र का नाम है संधारित्र के कैपेसिटर, या इसी को ही कंडेंसर भी बोलते हैं, कंडेंसर बोलते हैं। जो पंखा में लगा होता है, कूलर में लगा होता है, उसी को बोलते हैं कंडेंसर। उसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। छठवां नंबर में है ओम का नियम, ओम का नियम, ओम्स लॉ। ठीक है, इसको नोट डाउन करो, आगे लिखेंगे फिर। अब सातवां नंबर लिखना, प्रतिरोध, रेजिस्टेंस। आठवां नंबर है प्रतिरोध को जोड़ना, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, आप लोग दसवीं कक्षा में पढ़े होंगे। ग्रुपिंग ऑफ रेजिस्टेंस, इस तरीके से दो प्रतिरोध है, ऐसे करके दोनों को श्रेणी में जोड़ेंगे, ऐसे समांतर में जोड़ेंगे, पैरेलल और सीरीज में, तो ये दोनों में क्या अंतर आएगा उसके बारे में हम लोग इसमें देखते हैं, प्रतिरोध को जोड़ के अलग-अलग तरीके से। उसके बाद है ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या विद्युत वाहक बल बोलते हैं, और विभवांतर, विभवांतर इसको बोलते हैं potential डिफरेंस, potential डिफरेंस बोलते हैं। अब इसके बाद है दसवां नंबर पोटेंशियोमीटर, सॉरी पहले हिंदी में लिखो विभवांतर मापी, विभवांतर मापी। उसके बाद है ग्यारह नंबर, सॉरी हाँ ग्यारह नंबर, विभवांतर मापी से ईएमएफ को मापना, विभवांतर मापी से ईएमएफ विद्युत वाहक बल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को मापना। इसके बाद बारहवां नंबर है जूल का नियम, जूल का नियम, जूल्स लॉ। इसके पहले ओम का नियम पढ़े थे, ओम्स लॉ, जूल्स लॉ, इसको हम लोग को करंट में पढ़ना होता है। उसके बाद है तेरहवां नंबर जूल कैलोरीमीटर, इंग्लिश में जूल कैलोरीमीटर ऐसे करके लिखते हैं। यहाँ तक नोट डाउन करो, मिटा रहा हूँ फिर। अब इसके बाद हम लोग चौदह नंबर में देखेंगे, चौदह नंबर में देखेंगे विद्युत शक्ति, सॉरी विद्युत हाँ शक्ति व ऊर्जा, इलेक्ट्रिक पावर एंड एनर्जी। उसके बाद है पंद्रह नंबर में हाउस वायरिंग, घर में वायरिंग कैसा होता है उसको देखेंगे, किस तरीके से घर में वायर किया गया रहता है। उसके बाद लास्ट हम लोग देखेंगे ये जो सोलहवां नंबर टॉपिक वो अगला यूनिट है, अगला चैप्टर है, किस चीज़ का, बारहवीं कक्षा का, विद्युत उपकरण। विद्युत उपकरण, इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अब पहले नंबर से हम लोग शुरू करते हैं, इसको आप लोग नोट डाउन करना, फिर मिटाता हूँ, लिख लिए तो मिटाता हूँ। सबसे पहला नंबर हेडिंग डालना, vidyut aavesh. vidyut aavesh, electric charge. चार्ज क्या होता है, electric charge क्या होता है, विद्युत आवेश क्या होता है। तो किसी भी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन का होना या ना होना इस चीज़ को बताता है कि उसका आवेश है। ये आवेश ना दो प्रकार का होता है, एक धन आवेश होता है और एक ऋण आवेश होता है। तो ऋण आवेश यह बताता है कि वहाँ पे इलेक्ट्रॉन की अधिकता है और प्रोटॉन कम है। प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव, धनात्मक, और इलेक्ट्रॉन मतलब निगेटिव, ऋणात्मक। तो धन आवेश क्या बताएगा, यहाँ पे प्रोटॉन की संख्या अधिक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या कम है। और यहाँ पे ऋण आवेश मतलब इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा है। तो किसी भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की संख्या कैसी है यह बताता है विद्युत का आवेश। अब ये हम लोग उसके प्रकार पढ़ लिए। अब हम लोग उसका मात्रक देखेंगे, यूनिट, मात्रक या यूनिट। इसका मात्रक क्या होता है, तो इसके लिए हम लोग को एक फार्मूला जानना होगा। करंट, आई मतलब करंट, इलेक्ट्रिक करंट बराबर होता है Q बटे टी। यहाँ पे Q क्या है, चार्ज है, विद्युत आवेश है, और T क्या है, टाइम है। तो अब इसका हम लोग को इसका मात्रक निकालना है Q का, तो क्या हो जाएगा, Q बराबर I गुणित T हो जाएगा। करंट का मात्रक होता है एम्पियर और टाइम का मात्रक होता है सेकंड।
तो आवेश का मात्रक क्या हो जाएगा? एम्पियर गुणित एम्पियर गुणित सेकंड या एम्पियर सेकंड, और इसी को ही बोलते हैं कूलाम। सी फॉर इंग्लिश में ऐसा स्पेलिंग होता है, हिंदी में ऐसा लिखते हैं कूलाम। कूलाम ये किसका मात्रक है? सी फॉर चार्ज, विद्युत आवेश का मात्रक है। अब इसके बाद हम लोग तीसरा चीज देखेंगे, एक चीज देख लिए, तीसरा चीज देखेंगे विमा या डायमेंशन। ये क्या होता है? तो इसको जो भौतिक के मूल इकाइयाँ हैं, जैसे कि एम फॉर मास द्रव्यमान, एल फॉर लेंथ दूरी, टी फॉर टाइम समय, एम्पियर, ए फॉर एम्पियर किसके लिए? करंट के लिए, और टेम्परेचर, ये सब में टेम्परेचर को थीटा इस रूप में इस तरीके से प्रस्तुत करते हैं, उसको बोलते हैं विमा। इसको विमा सूत्र या डायमेंशनल फार्मूला बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या हो जाएगा? एम्पियर और सेकंड का टाइम ए टी हो जाएगा। इस चीज़ को याद रखना है। ये हो गया विमा। तो हमारा विद्युत आवेश का हम तीन चीज़ देख लिए। अब इसको नोट डाउन करो, फिर देखते हैं। अब इसको लिख ले तो एक चीज़ यहाँ पे और देखना, ये जो कूलाम है ना वो एस आई यूनिट है, एस आई पद्धति में उसका यूनिट है, मात्रक है। अब सी जी एस यूनिट में उसका मात्रक क्या होता है? सी जी एस में तो एक कूलाम बराबर होता है तीन गुणित दस का घात नौ स्टेट कूलाम। ये चीज़ याद रखना, एक कूलाम बराबर सी जी एस यूनिट में होता है, सी जी एस पद्धति में होता है तीन गुणित दस का घात नौ, three into ten to the power nine stat coulomb. अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कूलाम का नियम। इसी ये अगला टॉपिक नहीं है, ये जो पहला नंबर का हम लोग का हेडिंग है ना, इसी के ही अंदर में है कूलम्स लॉ, कूलाम का नियम। कूलाम का नियम ये क्या होता है, क्या होता है उसको सुनने से पहले देखो, ये कोई दो पॉइंट है, वहाँ पे एक पॉइंट चार्ज, बिंदु आवेश Q और Q रखे हुए हैं। ये हो सकता है Q है, ये हो सकता है माइनस क्यू है, ऐसा भी हो सकता है। तो अगर दोनों प्लस प्लस होंगे ना तो दोनों के बीच में क्या होगा, आकर्षण होगा या प्रतिकर्षण होगा। तो जब सेम होते हैं ना तो प्रतिकर्षण होता है, और जब अलग अलग होता है ना, <clears throat> जैसे प्लस और माइनस रहेंगे तो आकर्षण होता है। यही चीज़ चुंबक के लिए भी लागू होता है। नॉर्थ नॉर्थ एक साथ रहेंगे तो अट्रैक्शन नहीं होता है, रिपल्सन होता है, प्रतिकर्षण होता है। और नॉर्थ और साउथ होगा तो अट्रैक्शन होता है, आकर्षण होता है। वैसे ही इन दोनों के बीच में है दूरी d। तो कूलाम का नियम ये कहता है दो बिंदु आवेशों के बीच में लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, between two point charge the force acting attraction और रिपल्सन। तो जो आकर्षण बल होता है ना, बल हो गया एफ, बल को एफ से डिनोट करते हैं, एफ से प्रदर्शित करते हैं। तो जो बल होता है वो दोनों के गुणा के, ये मान के चलो Q1 है, ये Q2 है, तो दोनों के गुणा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, दोनों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है, इसको बोलते हैं अनुक्रमानुपाती। अब देखना वृत्त का क्रमानुपाती क्या होता है, एक बटे ऐसे डी लिख, डी स्क्वायर लिख देंगे, एक बटे करके लिखेंगे तो क्या हो गया, एफ का व्युत्क्रमानुपाती हो गया, किसका, मतलब दोनों की दूरी का, वो दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। एफ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या है, तो दोनों का गुणा, दोनों पॉइंट चार्ज का, दोनों बिंदु आवेश का गुणनफल और दोनों के बीच की दूरी का व्युत्क्रमानुपाती, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है फोर्स, बल। अब इसको हम लोग मिला के लिखेंगे तो ए बराबर होता है Q1 गुणित Q2 बटे आर स्क्वायर, और यहाँ पे एक कांस्टेंट लगता है जिसको ए के रूप में हम लोग प्रदर्शित करते हैं, डिनोट करते हैं। अब ए का मान अलग अलग होता है, वायु के लिए अलग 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 होता है, निर्वात के लिए, और अलग अलग माध्यम में वो अलग अलग होता है। तो वायु या निर्वात के लिए होता है उसका मान ए बराबर, वायु या निर्वात के लिए लिखना ए बराबर एक बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ठीक है, इसको बोलते हैं dielectric constant of any medium. Dielectric constant of any medium मतलब होता है किसी माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता, निरपेक्ष विद्युतशीलता, ऐसा करके लिखना है। ये किसका मतलब है? ई नॉट का मतलब है। ई का मतलब होता है निरपेक्ष विद्युतशीलता। अगर ई नॉट लिखा हुआ है तो कौन से माध्यम का है? वो वायु या निर्वात, एयर और वैक्यूम, उसका क्या है? वो निरपेक्ष विद्युतशीलता। अब इसका मान क्या होता है? एक बटे फोर पाई इप्सिलॉन, इसका मतलब होता है नौ गुणित इतना newton metre square upon coulomb square, इतना होता है। अब इसके बाद हम लोग आगे के टॉपिक देखते हैं। इसको आप लोग नोट, नोट डाउन करो, इसको मिटाता हूँ। अब इसके बाद लिखना दूसरा नंबर टॉपिक। दूसरा नंबर टॉपिक क्या है? vidyut vibhav. विभव, इलेक्ट्रिक potential, इलेक्ट्रिक potential. vidyut vibhav क्या होता है, इसको ऐसे समझते हैं। यह एक विद्युत क्षेत्र है, यह कोई विद्युत क्षेत्र है। अब अनंत से किसी आवेश को, किसी आवेश को अनंत से लाने के लिए, मान के चलो ये Q1 है, ये सिर्फ Q है, ये Q1 है, ये है अनंत के पास, अनंत दूरी में है। तो अनंत से हम लोग को इस विद्युत क्षेत्र में लाने के लिए जितना कार्य किया जाता है, किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र में लाने के लिए जितना कार्य किया जाता है उसे कहते हैं vidyut vibhav, electric potential. The work done in bringing a charge in electric field is known as electric potential. अब इसका फार्मूला होता है इलेक्ट्रिक potential का, V से डिनोट करते हैं इसको। V बराबर होता है, क्या बोला, वर्क, किया गया कार्य, इसको क्यू नॉट से डिनोट कर दिए, बटे क्यू नॉट, यही है, इसका रहेगा क्यू नॉट। अब इसका यूनिट मात्रक क्या है, तो कार्य का क्या मात्रक होता है, आप लोग पढ़े होंगे पहले, कार्य का मात्रक होता है जूल और आवेश का कूलाम, तो जूल प्रति कूलाम। ये vidyut vibhav का मात्रक हो गया। छोटा सा चीज है, बस बस इतना ही समझना था इसमें। ये वाला फार्मूला हो गया और ये उसका मात्रक हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर चीज हमारा। अब इसके बाद लिखना तीसरा नंबर में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तीसरा नंबर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये क्या होता है? इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होता है? तो उसको समझने के पहले सबसे पहले हम लोग विद्युत क्षेत्र को समझते हैं। तीव्रता को जानने से पहले विद्युत क्षेत्र क्या होता है। तो कोई चार्ज है, कोई आवेश है, उसके आसपास के क्षेत्र, उसके चारों तरफ जहां पर, इसके पहले विभव में मैं बताया कि अनंत से विद्युत क्षेत्र में जाने के लिए जो कार्य लगता है, तो विद्युत क्षेत्र में बोला, विद्युत क्षेत्र को मैं वहाँ पे नहीं समझाया था, अब विद्युत क्षेत्र को यहाँ पे समझते हैं। किसी चार्ज के, किसी आवेश के आसपास चारों तरफ जहाँ जहाँ आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, अट्रैक्शन और रिपल्सन, आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव होता है, उसे क्या कहते हैं? विद्युत क्षेत्र। मान के चलो यहाँ तक हम लोग को अनुभव होता है, इससे बाहर नहीं होता है, तो यहाँ तक को हम लोग बोलेंगे विद्युत क्षेत्र। यह एक काल्पनिक रेखा है, मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू है।
यहाँ से ऐसे करके निकलेगा हमेशा, ये रूल याद रखना, प्लस क्यू से निकलता है और माइनस क्यू के पास जाके वो ख़त्म होता है। इसके चारों तरफ से, इधर इधर सब तरफ से निकलेगा। ये ऐसे जाके ख़त्म होगा, ये ऐसे करके जाके ख़त्म होगा, ये ऐसे करके जाके ख़त्म होगा, ऐसे करके जाके ख़त्म होगा। तो ये चीज़ याद रखना, प्लस से निकलता है पॉजिटिव से, माइनस से माइनस पे आके ख़त्म होता है। अब इसके बाद हम लोग विद्युत क्षेत्र की तीव्रता समझते हैं। ये मान के चलो हमारा कोई इकाई आवेश है, यूनिट चार्ज बोलते हैं इंग्लिश में, इकाई आवेश। इकाई आवेश पर विद्युत क्षेत्र में लगने वाला बल, विभव क्या था, किया गया कार्य था। विभव का फार्मूला था V बराबर W बटे क्यू। और यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसको ई, ई से डिनोट करते हैं, ई बराबर लिखते हैं। इसके बराबर होता है किया गया कार्य, ये नॉट नॉट करके लिख दो, ये इकाई चार्ज है, इकाई आवेश या यूनिट चार्ज को हम लोग क्यू नॉट, क्यू जीरो से हम लोग प्रदर्शित करते हैं, डिनोट करते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये चीज़ बस समझाने के लिए है, इसको आप लोग लिख चुके हो। तो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, क्या चीज़ है, तो इकाई आवेश पर लगने वाला बल किसी विद्युत क्षेत्र में, यह होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब इसका इकाई क्या होगा, तो फोर्स का होता है न्यूटन, बल का होता है न्यूटन, कार्य का क्या होता है जूल, न्यूटन बटे न्यूटन प्रति कूलाम। यह हो गया इसका मात्रक हो गया एसआई पद्धति में। अब हम लोग कूलाम के नियम से पढ़े हैं, एफ बराबर क्यू वन गुणित क्यू टू बटे डी का वर्ग। अब यहाँ पे हम लोग का यहाँ पे अनुभव कौन सा कर रहे हैं, क्यू वन को हम लोग इसके क्षेत्र में ले जा रहे हैं, तो जो बल का अनुभव हो रहा है यहाँ पे क्यू टू की जगह क्या हो गया, क्यू नॉट हो गया। अब इसको हम लोग यहाँ पे रखते हैं तो ई बराबर हो जाएगा, ये और ये कट जाएंगे, ए क्यू बटे डी का वर्ग। तो ये हो गया हमारा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। यहाँ पे जो Q1 है उसको हम लोग सिर्फ Q लिख दिए हैं, यहाँ पे जरूरी नहीं Q1 ही है, यहाँ पे कोई Q भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई भी चार्ज है वो इसके कारण क्या अनुभव कर रहा है, तो इसके कारण ऐसा बल अनुभव कर रहा है। कैसा बल? ऐसा बल अनुभव कर रहा है। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी। और इसको इस फार्मूला में हम लोग पुट कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। तो ये दोनों फार्मूला आप लोग लिख लेना, उसका मात्रक लिख लेना। अब इसके बाद विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के कुछ गुण देखते हैं, इसको आप लोग लिखो। अब नीचे में गुण करके लिखना, सबसे पहला नंबर लिखना इसमें, यह एक सदिश राशि है, वेक्टर बोलते हैं। यह एक सदिश राशि है, बल बराबर, इसमें पहला नंबर पॉइंट लिखना, दूसरा नंबर गुण में लिखना, बल बराबर होता है। ये जो एरो है ना वो ये बताता है कि वो एक सदिश राशि है, उसमें दिशा भी है। तीसरा नंबर में लिखना मात्रक, मात्रक क्या बताया, न्यूटन बटे कूलाम। और चौथा नंबर विमा लिखना, एम एल टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर माइनस वन, पावर मतलब घात, टी का घात माइनस तीन, ए का घात ऋण एक, इस तरीके से। तो इसको आप लोग इसके गुण में लिख लेना। और ये हमेशा धनात्मक होती है, एक गुण और लिख लेना पांचवा नंबर, यह धनात्मक होती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कभी ऋणात्मक नहीं होती है। पांचवा नंबर पॉइंट में लिखना। अब देखते हैं, अब लिखो चौथा नंबर, संधारिता, संधारण, चौथा नंबर संधारण, इंग्लिश में इसको capacitance बोलते हैं। इसके बाद हम लोग संधारित्र देखेंगे, लेकिन संधारित्र को देखने से पहले, संधारण को देखने से पहले हम लोग संधारित्र क्या होता है ये समझते हैं। संधारित्र, संधारित्र के टॉपिक में उसके मैं प्रकार को बताऊंगा और कुछ कुछ फार्मूला वगैरह सब चीज़ बताऊंगा, उसके प्रकार में अलग अलग फार्मूला होता है उसको बताऊंगा। सबसे पहले संधारित्र क्या होता है। संधारित्र एक ऐसा चीज़ है जो विद्युत ऊर्जा, इलेक्ट्रिक एनर्जी या electric charge, vidyut aavesh का संग्रहण करता है। यहाँ पे vidyut aavesh है या इलेक्ट्रिक एनर्जी है तो उसका संग्रहण करने वाला, यहाँ पे पूरा vidyut aavesh भरा हुआ है। समझ लो एक बाल्टी है, जैसे बाल्टी में पानी भरा होता है तो जितना बड़ा बाल्टी होता है उतना हम लोग ज़्यादा पानी संग्रहित कर सकते हैं। उसी तरीके से है, ये जितना बड़ा होगा उतना हम इसमें electric charge को, vidyut aavesh को या इलेक्ट्रिक एनर्जी, विद्युत ऊर्जा को हम लोग संग्रहण करके स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये क्या हो गया, संधारित्र हो गया। अब संधारित्र शब्द से संधारण को समझते हैं। संधारण क्या होता है, तो विद्युत ऊर्जा या vidyut aavesh को संग्रहण करने की क्षमता क्या होता है, संधारण, capacitance. The ability to store electric energy और electric charge is known as capacitance. अब इसका फार्मूला होता है C बराबर Q बटे V। यहाँ पे Q क्या है, vidyut aavesh है, और V क्या है, vidyut vibhav. तो संधारण बराबर होता है vidyut aavesh प्रति इकाई vidyut vibhav. यहाँ पे आवेश बराबर संधारण गुणित vidyut vibhav, capacitance into potential difference भी होता है। ये भी एक फार्मूला है, उसी का रूप है दूसरा। एक फार्मूला याद रखना, दोनों हो जाएगा, इससे क्वेश्चंस बनता है। अब इसका मात्रक क्या होता है, capacitance का मात्रक क्या होता है, तो फैराड। इसको खाली एफ से डिनोट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। इतना पर्याप्त है capacitance में जानने के लिए। अब अगले क्लास में हम लोग देखेंगे संधारित्र, तो अगले लेक्चर में हम लोग उसको अच्छे से देखते हैं। तब तक के लिए thank you.